हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही सिंपल तरीके से और घर की सारी सामग्री से बनने वाला स्वादिष्ट नाश्ता, जो बहुत सस्ते तरीके से मैंने बनाया है, इजी वे में बनाया है, तो कोई मेहनत की भी टेंशन नहीं है और आप इसे जिसको भी खिलाएंगे वो इसका स्वाद नहीं भूल पाएगा और आपकी वाह वाह किए बिना रह नहीं पाएगा। तो आइए शुरू करती हैं। इसके लिए मैंने एक बाउल पोहा और एक बाउल सूजी ली है। दोनों चीज़ों को एक ही क्वान्टिटी में लेना होता है। एक मिक्सिंग बाउल लेती हूँ, इसमें मैं पोहा को निकाल लेती हूँ। इसके बाद अब मुझे क्या करना है, पोहा को अच्छी तरीके से वॉश करना होता है, तो मैं पोहा को धो लेती हूँ। अच्छे से पानी में मुझे पोहा को धोना होता है। फ्रेंड्स, पोहा को मैंने जैसे कि इसमें अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैं इसमें सूजी डाल देती हूँ और सूजी डाल के मुझे क्या करना है कि पोहा को भिगोना होता है, सूजी को भी भिगोना होता है, क्योंकि जैसे आप जानते हैं कि सूजी भी काफ़ी फूलती है, पोहा भी फूलता है। पोहा जब फूलेगा तो वो एकदम सॉफ्ट हो जाएगा, जैसे कि हम उसको अच्छी तरीके से मैश भी कर पाएंगे। तो इसलिए मैं इसमें पानी डालती हूँ थोड़ा सा, इतना पानी कि हमारी पोहा और सूजी इसमें अच्छे से मतलब भीग जाए हल्का सा, ताकि वो फूलें तो आसानी से फूल पाए। और इसको मिक्स करके मैं इनको भिगोने के लिए रख दूंगी। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरी इस रेसिपी को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और रेसिपी को आप एंड तक देखिएगा, ताकि ये सिंपल तरीके का क्रिस्पी नाश्ता डिफरेंट टेस्ट का आप बना सके अपने घर में, जिसे मैंने बहुत कम ऑयल में बनाया है, तो ये बहुत हेल्दी भी रहता है और बहुत ही सिंपल वे में आप इसे बना सकते हैं बिना किसी मेहनत के। ये इस दोनों चीज़ों को मैंने अच्छे से पानी में मिक्स कर लिया है, हल्का हल्का पानी जैसे कि इसमें ये अच्छे से एब्जॉर्व कर ले, तो इसे अब मैं ढक कर पाँच मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देती हूँ। पाँच मिनट में ही हमारा पोहा और सूजी अच्छे से फूल के बिल्कुल परफेक्टली तैयार हो जाते हैं। देखिए पोहा जो है वो मेरा एकदम सॉफ्ट हो गया है, अच्छे से आपने मैश हो सकता है। सूजी भी हमारी फूल गई है, आप जैसे देख ही सकते हैं। तो अब मैं हाथों से इनको अच्छे से मैश करते हुए और इसको मिक्स कर सकती हूँ। तो यहाँ मैंने लिए हैं अब कद्दूकस किए हुए कच्चे आलू। इन्हें मैंने पानी में भिगो के इसलिए रखा था ताकि ये काले नहीं पड़े। अब पानी से निचोड़ते हुए मैं इसमें ही ये बड़े मिक्सिंग बाउल में डाल देती हूँ। अच्छी तरीके से पानी से मैं निचोड़ लेती हूँ। ये मैंने मिक्सिंग बाउल में इसमें इस तरीके से डाल दिया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। इसके बाद ये पानी तो अभी मैं फेंक देती हूँ, इसमें और सामग्री डालती हूँ। मैंने कद्दूकस की हुई गाजर ली है, ये इसमें डाल देती हूँ। साथ में मैंने ये बारीक कट की हुई कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च ली है, वो भी डाल दी है। बारीक कट की हुई हरी मिर्च मैं इसमें डाल रही हूँ और ये कद्दूकस की हुई अदरक है वो डाल देती हूँ। साथ में मैंने ये धनिया पत्ती ली है, वो भी मैंने इसमें डाल दी है। और ये एक नींबू का रस है, नींबू का रस इसमें आप ज़रूर डालें, इससे इस नाश्ते का स्वाद और भी ज़्यादा गजब का हो जाता है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो नींबू का रस आप इसमें ज़रूर डालें। ये मैंने इसमें डाल दिए हैं। इसके बाद ये मैंने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल दिया है।
साथ में मैंने ये रेड चिली ली है, यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च ली है। आप चाहे रेड चिली फ्लेक्स भी इसमें डाल सकते हैं, ये आपकी ऑप्शनल रहती है। जीरा डाल देती हूँ थोड़ा सा। और अब इन सब चीज़ों को मैं हाथों से अच्छे से मिक्स करती हूँ। फ्रेंड्स, इसमें जो मैंने वेजीज डाली हैं वो कम ज़्यादा आप अपनी पसंद से भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको यही यही वेजीज डालनी है। आप इसमें अगर प्याज डालना चाहते हैं, अगर आपको प्याज का बहुत शौक है तो इसमें आप प्याज भी डाल सकते हैं। ऐसा कोई कंपल्शन नहीं होता कि आपको गाजर शिमला मिर्च ही डालनी है, आप इसमें प्याज डाल सकते हैं और इनमें से अगर कोई सब्जी आपके पास नहीं है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। अब मैंने हाथों से इन सबको अच्छे से मैश करते हुए सारी चीज़ें, सारी सामग्री आपस में मिक्स हो जाए इस तरीके से इसको मैंने यहाँ पे बना के तैयार कर रही हूँ, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। तो अच्छी तरीके से इसको मैश करते हुए मैं तैयार कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, आप इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं, जल्दी से लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कीजिएगा। कमेंट्स में बताइएगा कैसी लगी आपको रेसिपी। इसमें हल्का सा ऑयल लगाते हुए इसे चिकना भी कर लिया है मैंने। अब मेरे को इसका नाश्ता बनाना शुरू करती हूँ। तो ये आपको चाहें तो ये नमक की पॉलीथिन है, आप इसके ऊपर इसे नाश्ते को बना सकते हैं या फिर कोई सेलोफिन पन्नी ले सकते हैं। मैं ये नमक की पॉलीथिन या फिर ऑयल की पॉलीथिन, ये है ऑयल की पॉलीथिन के ऊपर इसको मैं बना के तैयार करती हूँ। हाथों को भी हल्का सा ग्रीस कर लेती हूँ ऑयल से, ताकि हमारा मिश्रण जो है चिपके नहीं, और पॉलीथिन को भी मैंने ग्रीस कर दिया है। अब थोड़ा सा पार्ट लेती हूँ इसमें से, मिश्रण में से हल्का हल्का गोल करती हूँ और फिर पॉलीथिन पे रखते हुए इसको मैं दूसरी साइड से कवर करते हुए अच्छे से हाथ से फैला देती हूँ। आप चाहे हाथ से फैलाएं या प्लेट से फैलाएं, ये आपके ऑप्शन है। जैसे कि हाथ से आप लोग को लगे कि गोल परफेक्ट नहीं आ पा रहा है तो आप कोई भी प्लेट से या कोई भी गोल बर्तन से भारी चीज़ से इसे दबा के प्रेस कर सकते हैं। जैसे हम पापड़ बनाते हैं उसी तरीके से हमें इसे बनाना है। अब मैंने एक तवे को पहले से ही गैस पे गरम करने रख दिया था। तवा गरम हो जाए तो उसे ग्रीस करते हैं और इसको अब हाथ पे लेते हुए तवे पे रख देते हैं और गैस को थोड़ा मीडियम सिम ही रखते हैं, इसको सिकने देते हैं। जब तक वो हमारा एक साइड से हल्का सा सिक रहा है तब तक हम इसे दूसरा ही इसी तरीके से इसका बना के तैयार कर लेंगे। आप चाहे पहले सारे बना लीजिए, फिर आप झटझट अपने तवे पे इसे सेक सकते हैं। ये आपकी ऑप्शनल रहती है। प्लेट से करेंगे या फिर कोई भी जिससे भी आप पापड़ बनाते हैं इस तरीके से प्रेस करते हैं या हाथ से आपको कंफर्टेबल रहता है, वो आपकी मर्ज़ी है, आप जैसे करना चाहें कर सकते हैं। ये देखिए अब हमारा हल्का हल्का ये सिक गया अच्छी तरीके से, आप देख सकते हैं। तो इसको अभी मैं साइड कर देती हूँ और दूसरा जो हमने बनाया है उसे भी ले जाके तवे पे इसी तरीके से डाल देती हूँ। इसी तरीके से मैं एक दो एक एक करके इसमें डालती जाऊंगी। जितने भी हमारे एक बार में तवे पे आते हैं जो वो सिकते जाते हैं वो मैं उनको निकालती जाऊंगी। गैस को मीडियम सिम ही रखना है, ज़्यादा तेज़ पे नहीं सेकना होता है। तो इस तरीके से मैं अपना नाश्ता बनाऊंगी। फ्रेंड्स, इस नाश्ते को आप सॉस, चटनी, सॉस जिसके साथ खाना पसंद करते हैं उसके साथ खा सकते हैं। ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है कि आपको इसी के साथ खाना है। आप इसे गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व कर सकते हैं और ये सबसे बड़ी बात बिना मेहनत के है, तो आप इसको कभी भी बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। बहुत सिंपल तरीके का ये नाश्ता है। तो ये देखिए हमने ये वाला भी बना लिया, इसको भी मैं तवे पर डाल देती हूँ और इसी तरीके से सिकने देती हूँ, हल्का हल्का ऑयल लगाते हुए।
तो फ्रेंड्स देखिए दोनों तरफ से अब मैं इसे पलट पलट के एक बार मैं तवे पे हमारे ये तीन ही आ पा रहे हैं पीस, तो तीन ही पीस को हम सेक लेंगे और तीनों पीस हमारे ये सिक गए हैं। तो इसको अब मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब मैं बाकी बचा नाश्ता भी इसी तरीके से सेक के तैयार कर लूँगी। तो फ्रेंड्स है ना कितनी सिंपल रेसिपी और इतना स्वादिष्ट नाश्ता आपको कहीं मिलेगा नहीं ना, मुझे पता है। तो आप कब बनाने वाले हैं इसे घर पे, इंतज़ार मत कीजिए, झटपट बनाइए ताकि जब मैं कोई और नई रेसिपी लेकर आऊँ तब उसे आप ट्राई कर लें। अभी आप इसे ट्राई कर लीजिए। तो मेरी थी ये आज की स्पेशल रेसिपी जो मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। कमेंट्स में बताइएगा कैसी लगी। अब मैं आप सभी से अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी। जब तक आप इसको अपने घर पर ज़रूर बनाएं और इन्जॉय करें। Bye bye.